आप सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। बच्चों, विजयी बैच हम लोगों ने आपके लिए शुरू कर दिया है और विजयी बैच की डेली हम लोग क्लासेस आप लोगों के लिए डाल रहे हैं। उम्मीद है जितनी मेहनत से हम लोग आपके लिए यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं, आपको पढ़ा रहे हैं, तो आप भी उतनी ही मेहनत के साथ इन क्लासेस को फॉलो करेंगे, इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और अपने दोस्तों के साथ भी sigma gurukul के बारे में ज़रूर शेयर करेंगे। तो sigma gurukul पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम लोग मैथ्स की सेकंड क्लास करने वाले हैं और बच्चों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये क्लासेस आपको हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में काम आएगी, लेकिन अभी के लिए स्पेशली हमारा जो टारगेट है वो है ssc GD का एग्ज़ाम और RRB NTPC का एग्ज़ाम। तो बच्चों, उम्मीद है कि आप रेगुलरली इन क्लासेस को फॉलो करेंगे और अगर आपको कोई भी दिक्कत, कोई भी डाउट, कोई भी परेशानी आती है तो आप लोग हमें बताइए, हम चीज़ों को बेटर करेंगे और पूरा कोशिश करेंगे कि आपका एग्ज़ाम फर्स्ट टाइम में ही क्वालिफाई हो, आपको दोबारा इस एग्ज़ाम की तैयारी ना करनी पड़े, एक ही बार में आपका एग्ज़ाम क्लियर हो जाए। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। जिन बच्चों ने पहली क्लास नहीं देखी थी वो ज़रूर देखें और फिर एक रेगुलरिटी के साथ ये शेड्यूल आप फॉलो करें, तभी आपको इसका पूरा का पूरा बेनिफिट मिलेगा। चलिए बच्चों, तो क्लास टू हम लोग शुरू करते हैं। जय श्री राम। देखिए, पहला क्वेश्चन हमारे सामने है बच्चों, find the absolute difference between greatest three digit number and smallest four digit number divisible by 12, 25 and 18। LCM HCF का क्वेश्चन है। सबसे पहले हमें दो ऐसे नंबर का डिफरेंस यानी कि अंतर बताना है जो तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या हो और चार अंकों की छोटी से छोटी संख्या हो और साथ में वो इन तीनों संख्या से क्या होती हो, डिवाइड। तो सबसे पहले तो हम यहां पर 12, 25 और 18 इनका क्या निकालेंगे, एलसीएम। तीन नंबर हमारे सामने है 12, 25 और 18। एलसीएम निकालने के लिए बच्चों आप क्या करें, इनके फैक्टर कर लें, यानी कि 12 के अगर हम फैक्टर करेंगे तो क्या होंगे, दो इंटू दो इंटू तीन, दो दूनी चार तीन बारह, बारह हो गया। उसके बाद हमारे सामने आया 25, 25 होता है बच्चों पाँच इंटू पाँच, फाइव इंटू फाइव, और 18 होता है नौ दूनी अठारह, तो दो यहाँ पर है, तीन यहाँ पर है, एक तीन की कमी है, तो ये तो हमारा एलसीएम आ गया। दो दो और दो पाँच, ध्यान देना, दो दो और दो पाँच मिलके सौ हो जाते हैं, तो एलसीएम हमारा आ गया 900। तो एलसीएम तो 900 आ गया। अब हमें सबसे बड़ी संख्या थ्री डिजिट की, तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या जो 900 से डिवाइड हो जाए, तो बच्चों वो संख्या 900 ही होगी। तो ग्रेटेस्ट नंबर तो आ गया 900।
और स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर जो इनसे डिवाइड हो जाए वो क्या होगा, 900 का डबल कर दीजिए 1800, क्योंकि 900 से या तो 900 भाग होगा या अगला नंबर 900 से कौन सा डिवाइड होगा, 1800, 900 का डबल, ठीक है। और इन्हीं दोनों का हमें डिफरेंस बताना था, माइनस कर दीजिए तो हमारा जो आंसर है वो भी क्या आ जाएगा, 900। तो उम्मीद है बच्चों क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा। सबसे पहले तीन बातें आपको यहां ध्यान देनी है। सबसे पहले तो आपको एक ऐसी संख्या निकालनी है जो इन तीनों से डिवाइड होती हो, तो हमने इनका एलसीएम निकाल लिया। 900 ऐसा नंबर है जो 12, 25 और 18 से डिवाइड हो जाएगा। उसके बाद क्या पूछा गया है कि इनसे डिवाइड होने वाली तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या, तो वो 900 ही होगी। और अगली संख्या जो चार अंकों की होनी चाहिए, फोर डिजिट नंबर, तो 900 का डबल कर दीजिए, 1800 भी 900 से भाग होगी। इन दोनों का डिफरेंस आपसे पूछा गया है, तो हमारा आंसर होगा 900। ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं। A shopkeeper announces following three discount. एक दुकानदार तीन तरह का डिस्काउंट देता है और आपको बताना है which scheme is the best. एक दुकानदार ने आपको तीन ऑफर दिए और आपको बताना है कि उसमें बेस्ट ऑफर कौन सा है। तो सबसे पहला है दो सक्सेसिव डिस्काउंट 15 और 18% का। अब देखिए सक्सेसिव, सक्सेसिव डिस्काउंट में हम टोटल डिस्काउंट कैसे निकालते हैं, फॉर्मूला है A plus B minus A B upon one hundred. तो ये फॉर्मूला लग जाएगा यहां पर, इससे निकल जाएगा टोटल डिस्काउंट पहली स्कीम का। तो डिस्काउंट कितना आ गया, ये हो गया 33, और इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा 18 इंटू पंद्रह बच्चों हो जाएगा 18 इंटू दस एक सौ अस्सी और 18 का आधा 90 यानी कि 270, यानी कि 2.7, 33 में से 2.7 माइनस कर देंगे तो ये डिस्काउंट आ गया थर्टी पॉइंट थ्री, ठीक है ना, 30.3% का। उसके बाद दूसरा डिस्काउंट है 6 आर्टिकल खरीदने पर 2 आर्टिकल फ्री मिलेंगे, तो 2 आर्टिकल फ्री हैं और टोटल कितने आर्टिकल हुए 8 इंटू सौ, ये हो गया डिस्काउंट। बच्चों ध्यान देना, जब आपको कभी ऐसा क्वेश्चन सामने आए कि इतने आर्टिकल खरीदने पर इतने आर्टिकल फ्री मिलेंगे, तो कई बार हम जल्दबाजी में क्या कर देते हैं, 2 फ्री को 6 से डिवाइड कर देते हैं। नहीं, जब भी आप आर्टिकल्स पे डिस्काउंट निकालेंगे तो सबसे पहले देखना फ्री कितने हैं, तो फ्री आर्टिकल है 2 और टोटल आर्टिकल आपकी जेब में कितने आए 6, और साथ में ये 2 फ्री वाले भी तो आप घर लेके जाओगे। तो हमेशा जब भी आर्टिकल्स में आपको डिस्काउंट का परसेंट निकालना हो तो सबसे पहले देखना कि फ्री आर्टिकल कितने हैं और टोटल आर्टिकल कितने हैं। तो 2 फ्री हैं, टोटल आर्टिकल 8 है, तो हमारा जो डिस्काउंट है वो यहां से कितना आ जाएगा 25%।
और तीसरा है फ्लैट डिस्काउंट ऑफ 30%, तो ये 30% है। अब तीनों में बेस्ट डिस्काउंट कौन सा है बच्चों? ये वाला 30.3, यही आपको बताना था। तो हमारा आंसर होगा स्कीम ए, ऑप्शन 2। तो इस क्वेश्चन से आपने दो बातें सीखी। पहली, जब आपको दो डिस्काउंट गिवन हो तो टोटल डिस्काउंट कैसे निकालते हैं? A plus B minus A into B upon 100। यहां से आ गया दो ड-, दो सक्सेसिव डिस्काउंट का टोटल डिस्काउंट। और अगर आपको डिस्काउंट आर्टिकल्स में गिवन है तो क्या करेंगे? फ्री आर्टिकल ऊपर और टोटल आर्टिकल नीचे, free upon total articles into 100। ये होता है discount if the information is given in articles. यदि, अ, संख्या जो है वो आर्टिकल्स की फॉर्म में दे रखी हो कि 6 खरीदे और 2 मुफ्त मिले, तो ऐसे में मुफ्त वाले ऊपर और टोटल आर्टिकल नीचे इंटू 100। तो यहां से हमने तीनों डिस्काउंट निकाल लिए और सबसे बेस्ट डिस्काउंट जो है वो कौन सा है? पहले वाला। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आ गया टाइम एंड वर्क का, और ये टाइम एंड वर्क का बड़ा फेमस क्वेश्चन है, इसको बोलते हैं और एंड वाला क्वेश्चन। और एंड वाला क्वेश्चन जिसमें आपको और वाली इंफॉर्मेशन गिवन होगी और एंड आपको फाइंड करना होगा। तो इसका सॉल्यूशन अगर आप लोगों ने मेरी पिछली क्लास देखी तो वहां पर भी शायद एक ऐसा क्वेश्चन आया था, जब भी आपके सामने और वाली कंडीशन गिवन हो और एंड वाली कंडीशन आपसे पूछी हो तो इसका आंसर हमेशा क्या होता है? एंड अपॉन और इक्वल्स टू डेज गिवन। ठीक है, ये हमेशा इसका आंसर होगा। तो अब यहां पर एंड वाली क्या है, 16 और 18, उनको लिख दीजिए, ये एंड वाले हैं, और, और में है 12 और 9, तो यहां आ जाएगा 12 और यहां पर 9, दोनों को जोड़ के और बराबर में लिख देंगे जो डेज हमें गिवन है 36। तो यहां से हमारा आंसर आ जाएगा। <clears throat> सबसे पहले ये कैंसिल हो गया 4 से, ये आ गया 4 बाई थ्री, ये 9 से कैंसिल 2 बाई 1, एलसीएम आएगा 3, तो 4 plus three into two six equals to thirty six. अब सब कुछ उधर ले जाएंगे, इधर केवल बचेगा 1, 36 गुणा 3 अपॉन 6 और 4 10, तो ये हो गया 108 बटा 10, <coughs> या फिर इसको कैंसिल कर देंगे 2 से, तो ये आ जाएगा 54 अपॉन 5 और हमारा आंसर आएगा ten is to four by five days. ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत कॉमन है, मैं एक बार फिर समझा देता हूं। यदि 12 आदमी या 9 महिलाएं किसी काम को 36 दिन में कर सकती हैं तो उसी काम को 16 आदमी और 18 महिलाएं मिलकर कितने दिन में करेंगे? तो जो गिवन होगा वो किस में गिवन होगा, या या और, और जो पूछा होगा वो होगा और, यानी कि मिलके, यानी गिवन होगा अलग-अलग और पूछा जाएगा इकट्ठा, तो इकट्ठे को कहते हैं एंड, और जो अलग-अलग गिवन है उसको बोलते हैं और। तो एंड वाले नंबर्स ऊपर आ जाएंगे और वाले नंबर्स नीचे आ जाएंगे, दोनों को जोड़ के, और बराबर में क्या आएगा, जो डेज गिवन है। फिर जो एक की वैल्यू आएगी वही आपका आंसर होगा। उतने दिनों में 16 आदमी और 18 महिलाएं मिलकर इस काम को कर देंगे, ये अपना आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो बच्चों ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, टाइम एंड वर्क में ये क्वेश्चन रिपीट होता रहता है, आप इसको ध्यान रखें और जल्दी आपका सॉल्यूशन आ जाएगा अगर आप लोग इस टेक्निक का इस्तेमाल करेंगे, एंड वाले ऊपर और वाले नीचे और बराबर में नंबर ऑफ डेज। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The current birth rate per 10,000 is 450 and death rate is 120. Find the net growth rate. देखिए किसी एरिया में 10,000 में 450 लोग बर्थ रेट यानी कि पैदा होते हैं और 10,000 में से 120 लोगों की डेथ हो जाती है, तो बताना है कि ग्रोथ रेट कितनी है। अब देखिए 450 तो पैदा होते हैं और 120 की डेथ हो जाती है, तो इसका मतलब 330 हमारी क्या है, ग्रोथ। लेकिन ये आपको किस पे निकालनी है, 10,000 पे कितने परसेंट होगी, तो आपको सॉल्व करना है कि 330 10,000 का कितना परसेंट होगा। इसे आप सॉल्व करेंगे तो ये आपका 3.3% आ जाएगा। तो ये तो बिल्कुल सिंपल सा एक बेसिक परसेंटेज का क्वेश्चन था। आपको बर्थ रेट यानी कि पैदा होने का जो परसेंटेज है वो गिवन है और डेथ का परसेंटेज आपको गिवन है, दोनों का डिफरेंस होगा ग्रोथ रेट, और फिर ग्रोथ रेट कितना परसेंट है ये आपको निकालना था। तो सिंपल बेसिक परसेंटेज का क्वेश्चन था, इसमें कोई भी दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए। हम लोग अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। On mixing two classes A and B of students having average marks 50 and 60, the average marks obtained is 60. Find the respective ratio of students. देखिए एलिगेशन का क्वेश्चन हमेशा हर एग्जाम में एक से दो सवाल एलिगेशन से आपको जरूर मिलेंगे। एलिगेशन का मतलब क्या होता है, जब हम दो चीजों को मिलाकर एक तीसरी चीज बनाते हैं तो उससे हमें उन दोनों चीजों का रेशियो मिल जाता है। अब यहां पर दो क्लास है ए और बी, क्लास ए और क्लास बी। क्लास ए में बच्चों के जो एवरेज मार्क्स आए वो आए 50 और क्लास बी में बच्चों के एवरेज मार्क्स थे 80। लेकिन जब इन दोनों को मिक्स किया गया तो मिक्स करने के बाद सभी बच्चों का जब एवरेज निकाला तो वो आ गया 60। ये है बच्चों एलिगेशन मेथड, जहां पर दो चीजों को मिलाकर एक तीसरी चीज बनाई जाए जो उन दोनों का मिक्सचर है या उन दोनों का ओवरऑल है। तो वहां से हमें इन दोनों का क्या मिल जाएगा, रेशियो। कैसे? 50 और 60 में कितना अंतर है बच्चों, 10 का। इन दोनों का अंतर यानी कि इन दोनों का डिफरेंस यहां पर लिखेंगे और इन दोनों का डिफरेंस यहां लिखेंगे। 80 और 60 में कितना अंतर है, 20 का, और यही होगा ए और बी का रेशियो। 10 और 20 में आ जाएगा टू रेशियो वन। यही हमसे पूछा गया था क्लास ए और क्लास बी के स्टूडेंट्स में रेशियो क्या होगा। तो एलिगेशन मेथड हमें किस काम आता है, रेशियो निकालने के काम आता है। दो चीजों को मिलाकर जब तीसरी चीज बनाई जाए तो वहां से एलिगेशन मेथड लगाकर हम उन दोनों चीजों का क्या निकाल सकते हैं, रेशियो निकाल सकते हैं। और रेशियो के बाद क्वेश्चन आगे भी बढ़ाया जाता है कई बार, जब इनमें से किसी की वैल्यू दे देता है। मान लीजिए बोल देता कि जो क्लास बी है उसमें 100 बच्चे हैं, तो एक की वैल्यू 100 तो दो की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 200। तो आप आगे भी इस क्वेश्चन को ध्यान रखें, रेशियो की वैल्यू भी आपको दी जा सकती है। यहां पर तो खाली रेशियो ही पूछा था, पर कभी-कभी वैल्यू भी पूछ लेता है, तो इसी को आगे फॉरवर्ड करना है। बेसिक रेशियो का कंसेप्ट बस आपको पता होना चाहिए। तो बच्चों एलिगेशन मेथड बड़ी काम की चीज है, इसको आप लोग ध्यान रखें, ये हमें रेशियो निकाल कर देता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं हम लोग। A can paint five chairs in an hour. देखिए ए और बी दो लोग हैं, ए एक घंटे में पांच चेयर पेंट कर सकता है, तो ये इसकी क्या है, एफिशिएंसी, ये इसकी क्या है, क्षमता। ए एक घंटे में पांच कुर्सियों को पेंट कर सकता है, तो ये तो ए की कैपेसिटी या ए की एफिशिएंसी या ए की क्षमता आ गई। और बी एक घंटे में तीन चेयर पेंट कर सकता है, ये इसकी एफिशिएंसी आ गई। अब इन दोनों को मिलाकर 40 चेयर को पेंट करना है, ए और बी, इनको टोटल 40 चेयर पेंट करनी है। ये हो गया वर्क, ये काम करना है। और वर्क को अगर हम एफिशिएंसी से डिवाइड कर देते हैं, 5 और 3 8, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, टाइम। क्योंकि टाइम एंड वर्क का सबसे बेसिक फॉर्मूला क्या है, time equals to work upon efficiency, समय बराबर काम बटा क्षमता। तो यहां से अपना आंसर आ गया 5 आवर्स। दोनों मिलकर 40 कुर्सियां 5 घंटे में पेंट कर देंगे। बिल्कुल इजी क्वेश्चन था, आगे चलते हैं। Next, the weight of two persons are in the ratio five ratio three. दो लोगों का वजन 5 और 3 के रेशियो में है, 5 और 3 के रेशियो में है।
ए का वजन पांच परसेंट बढ़ जाता है और जो टोटल वजन है वो 92 केजी हो जाता है with an increase of 15%, then find the percentage increase in the weight of B. देखिए ए और बी का वजन है पांच और तीन। अब मैं इसको थोड़ी देर के लिए पचास और तीस मान लेता हूं, तो टोटल वजन कितना हो गया अस्सी। ठीक है, अब ए का वजन जो है वो बढ़ गया कितना, पांच परसेंट। अब बच्चों पचास का अगर आप पांच परसेंट निकालोगे तो पचास का पांच परसेंट आएगा टू पॉइंट फाइव। तो ए के वजन में इतनी बढ़ोतरी हो गई, यानी कि टोटल वजन अब बढ़ चुका है टू पॉइंट फाइव, कितना हो गया एट्टी टू पॉइंट फाइव। लेकिन टोटल वजन तो नाइंटी टू केजी हो चुका है, इसका मतलब बी का वजन भी बढ़ा है। भाई दो लोग हैं, एक पचास किलो का, एक तीस किलो का। पचास किलो वाले का वजन पांच परसेंट बढ़ के फिफ्टी टू पॉइंट फाइव हो गया, तो यानी कि एट्टी टू पॉइंट फाइव टोटल वजन हो चुका है। और क्वेश्चन में गिवन है कि टोटल वजन एट्टी टू पॉइंट फाइव नहीं नाइंटी टू केजी हो गया है, तो इसका मतलब एट्टी यानी कि साढ़े नौ किलो बढ़ा है किसका, बी का। अब हमें क्या निकालना है कि बी का वजन कितना परसेंट बढ़ा। तो बी का वजन कितना था थर्टी और बढ़ा कितना नाइन पॉइंट फाइव। देखिए एट्टी टू पॉइंट फाइव और नाइंटी टू में कितना गैप है नाइन पॉइंट फाइव। तो बी का वजन साढ़े नौ किलो बढ़ गया तीस किलो पे। परसेंटेज आपको निकालनी है, अब इसको कैलकुलेट कर दो, यहां जीरो आएगा, जीरो से जीरो कैंसिल, नाइन्टी फाइव को थ्री से डिवाइड करेंगे तो ये अपना आ जाएगा thirty one point six six percent. तो ऑप्शन ए हमारा आंसर। ठीक है, तो बच्चों यहां समझने वाली बात क्या थी, जब किन्हीं दो लोगों का रेशियो गिवन हो तो आप उस रेशियो की कोई भी वैल्यू मान सकते हैं अपनी कैलकुलेशन को आसान करने के लिए। ए और बी का वजन था पांच और तीन, मैंने वजन मान लिया पचास और तीस, तो टोटल वजन शुरू में कितना है अस्सी। अब ए का वजन पांच परसेंट बढ़ गया तो टू पॉइंट फाइव के जी यानी कि एट्टी टू पॉइंट फाइव हो गया टोटल, लेकिन टोटल एक्चुअल में नाइंटी टू हो चुका है। इसका मतलब केवल ए नहीं बी का वजन भी बढ़ा है, और कितना बढ़ा है साढ़े नौ किलो, और पहले उसका वजन कितना था तीस, तो साढ़े नौ किलो तीस का कितना परसेंट होगा, ये हमारा आंसर thirty one point six seven percent. तो रेशियो की आप कोई भी वैल्यू मान सकते हैं, आप पाँच सौ और तीन सौ भी मान सकते थे, बस कैलकुलेशन आसान होनी चाहिए। ठीक है, जैसे आपको लगे आप रेशियो की वैल्यू मान के उसको सॉल्व कर ले, बहुत इजीली आप इस काम को कर पाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। A right circular cone of height चौबीस सेंटीमीटर। देखिए एक कोन है जिसकी हाइट हमें गिवन है चौबीस सेंटीमीटर।
साथ में इसका वॉल्यूम गिवन है तीन सौ बानवे, हमें इसका कर्व सरफेस एरिया निकालना है। तो देखिए वॉल्यूम 392 पाई और कोन का वॉल्यूम होता है one upon three pi R square H. H हमें गिवन है 24, है ना, पाई से पाई कैंसिल और 392 इंटू थ्री अपॉन ट्वेंटी फोर ये आ जाएगा बच्चों आर स्क्वायर. ठीक है, अब 24 से इसको कैंसिल करिए तो 24 से ये जाएगा वन टाइम और 18, 24 से पहले हम 3 को कैंसिल करते हैं, 3 से 24 को करते हैं 8 पे और 8 से इसको करते हैं तो ये सीधा सीधा कट गया 49 पे। हाँ ये ठीक है। अब 49 इक्वल्स टू आ गया आर स्क्वायर, तो रेडियस कितनी आ गई हमारे पास 7 सेंटीमीटर। अब हमें निकालना है इसका curve surface area. Curve surface area क्या होता है बच्चों, पाई आर एल। एल क्या होती है, ये वाली हाइट, प्लांट हाइट। अब ये रेडियस निकाल चुके हैं 7, ये 24, तो ये कितनी आ जाएगी 25। आप पाइथागोरस थ्योरम लगा के निकाल सकते हैं, नहीं तो ट्रिपलेट भी होता है 7, 24 और 25, ये ट्रिपलेट होता है। ये 7 है, ये 24 है, तो ये कितना होगा 25 होगा। अब हमें pi into R into L ये निकालना है, रेडियस 7, एल 25, तो आंसर आ गया हमारा 175 पाई। ठीक है, ये अपना आंसर होगा। तो बच्चों इजी क्वेश्चन था। सबसे पहले कोन का वॉल्यूम होता है one by three pi R square H, वहां से हमने क्या निकाल ली, रेडियस। रेडियस आ गई तो स्लांट हाइट यानी कि तिरछी ऊंचाई या इसको तिर्यक ऊंचाई भी कहा जाता है, ये कितनी आ जाएगी, ये 7 है, ये 24 है, तो ये 25 आ जाएगी। पाइथागोरस भी लगा सकते हैं, लेकिन ट्रिपलेट आप कुछ याद रखें, 7 24 का ट्रिपलेट क्या होता है, 25 होता है, तीसरा पेयर। और उसके बाद आपका कर्व सरफेस एरिया यानी कि वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो आपको निकालना है, पाई आर एल होता है, रेडियस 7, एल 25, तो आंसर अपना आ जाएगा 175 पाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देखिए बहुत ही सिंपल सा एक सवाल है, इसको आप लोग खुद ट्राई करेंगे और मुझे आंसर बताएंगे। इसको कराने की मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, अगर आप नहीं कर पाए तो मुझे बताना, ये क्वेश्चन मैं आपको सॉल्व करूंगा। ये क्वेश्चन मैंने सिंपल सा आपके लिए छोड़ा है, याद रखना सबसे पहले क्या सॉल्व होगा, ऑफ। ऑफ यानी कि इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद प्लस माइनस, सिंपल बोर्ड मास का क्वेश्चन है, इसको आप सॉल्व करेंगे और कमेंट बॉक्स में मुझे आंसर अभी वीडियो को रोककर आप मुझे इसका आंसर बताएंगे। ठीक है, चलिए तो उम्मीद है कि इसको आप सॉल्व कर लेंगे। मैं आगे बढ़ रहा हूं, ये आसान क्वेश्चन है बहुत ही। हाँ जी, ये देखिए अच्छा क्वेश्चन आया, फाइंड द मीन प्रोपोर्शनल। दो नंबर का मीन प्रोपोर्शन जब भी निकालना हो तो याद रखना, मान लीजिए आपको दो नंबर गिवन है ए और बी, और आपको इनका निकालना है मध्यानुपाती या मीन प्रोपोर्शनल, हिंदी में इसको बोलते हैं मध्यानुपाती। दो नंबर्स का मीन प्रोपोर्शन जब भी निकालना हो तो याद रखना एम मीन प्रोपोर्शनल क्या होता है, रूट ए बी। ये इसका फॉर्मूला आप याद कर ले, मीन प्रोपोर्शनल हमेशा रूट और जो दो नंबर आपको गिवन है। तो अब क्वेश्चन हमारे लिए आसान है, एक नंबर गिवन है एक्स अपॉन वाई, एक वाई अपॉन जेड, तो x upon y into y upon z, y से वाई कैंसिल, एम आ जाएगा एक्स अपॉन जेड और इसकी पावर वन बाई टू, यानी कि ऑप्शन, अच्छा वन बाई टू इसने पावर में नहीं लगाया, रूट में ही छोड़ा हुआ है, तो ये वाला अपना आंसर आ जाएगा। बाकी इसको वो ऐसे भी लिख के दे सकता है, तो आप ध्यान रखें, अगर ऐसे ही लिखा हुआ है रूट में तो वो अपना आंसर, अगर रूट हटाएंगे तो पावर कितनी आ जाएगी वन बाई टू, तो ये दोनों ही आंसर हो सकते हैं, आप ऑप्शन के हिसाब से चेक कर लेना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यदि if you are buying one jacket at 2500 and buying two jackets at 4500, find the discount percent. यदि आप एक जैकेट खरीदते हैं तो 2500 रुपए की मिलेगी, लेकिन अगर आप दो जैकेट खरीदेंगे तो 4500 रुपए की मिलेगी। तो बेसिकली आपको डिस्काउंट निकालना है कि अगर आप दो खरीदेंगे तो आपको कितना डिस्काउंट मिला। तो देखिए एक जैकेट है 2500 रुपए की, तो दो जैकेट वैसे कितने की हो जाएंगी, 5000 की, लेकिन आपसे लिए कितने गए हैं दो जैकेट के, 4500, तो आपको कितना फायदा दिया गया या कितना डिस्काउंट दिया, 500 रुपए का, 5000 रुपए पर यही निकालना था। 100 से मल्टीप्लाई करेंगे, डिस्काउंट आ जाएगा 10%। वेरी इजी क्वेश्चन, 500 रुपए का डिस्काउंट मिलेगा अगर आप दो जैकेट खरीद लेंगे, एक जैकेट 2500 की, दो जैकेट 5000 की, अगर आप दोनों साथ में खरीदेंगे तो 500 रुपए का डिस्काउंट मिलेगा 5000 पर, 10% आपका आंसर। चलिए next question, a police officer follows a thief. देखिए चोर पुलिस वाला क्वेश्चन कभी भी आ जाए तो सबसे पहले क्या निकालना है, मीटिंग टाइम। जब भी चोर पुलिस वाला सवाल आ जाए तो सबसे पहले आप निकालें मीटिंग टाइम कि चोर और पुलिस कितनी देर में मिलेंगे, किस समय पुलिस वाला चोर को पकड़ लेगा। और मीटिंग टाइम कैसे निकलेगा, हमेशा उन दोनों के बीच का डिस्टेंस अपॉन रिलेटिव स्पीड, यानी उन दोनों की स्पीड का डिफरेंस, और ऊपर आ जाएगा टोटल डिस्टेंस। अब यहां देखते हैं 800 मीटर की दूरी है दोनों के बीच में। सबसे पहले टाइम निकालेंगे। पुलिस वाले को चोर को पकड़ने के लिए ये 800 मीटर की दूरी को कवर करना है। चोर की स्पीड है 7 और पुलिस की 8। अब रिलेटिव स्पीड में दोनों स्पीड आपस में क्या हो जाती है, माइनस। तो माइनस होगी तो स्पीड आएगी 1 किलोमीटर पर आवर, पर इसको मैं बदल लूंगा मीटर पर सेकंड में, 18 ऊपर जाएगा और यहां से टाइम जो है वो आ गया, 5 से कैंसिल कर दो, वन सिक्स ज़ीरो ये टाइम आ गया। देखिए अभी इसको मैं मल्टीप्लाई नहीं कर रहा हूं क्योंकि आगे इसका यूज आएगा। फिर कहता है how long does the police officer have to run to catch up with the thief. देखिए जो 800 मीटर है ये तो वो दूरी है जो उन दोनों के बीच का फासला है, लेकिन इस दूरी को कवर करने के लिए पुलिस वाले को भागना पड़ेगा। तो ये पूछा गया है पुलिस वाला टोटल कितने डिस्टेंस उसने कवर किया। 800 मीटर तो जो दोनों का फासला है वो कवर किया, और पुलिस वाला वैसे कितने दूर भागा ये आपको निकालना है। तो टोटल हम लोग निकाल लेते हैं, पुलिस वाले का टाइम डिस्टेंस निकालना है, पुलिस का डिस्टेंस निकालना है कि टोटल कितना भागा। तो टाइम तो है हमारे पास, और टाइम इंटू स्पीड क्या होता है, डिस्टेंस। पुलिस वाले की स्पीड है 8, इसको मीटर पर सेकंड में बदलेंगे तो पांच बटे अठारह से मल्टीप्लाई, और ये है टाइम 160 इंटू अट्ठारह। अब ये कैंसिल हो गया, आठ इंटू पांच हो गया चालीस इंटू एक सौ साठ, तो अपना डिस्टेंस टोटल कितना आ गया चौंसठ सौ मीटर, यानी कि ऑप्शन डी। ये क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा एग्जाम में आता है कि जब एक पुलिस वाला चोर का पीछा करे, जब भी चोर पुलिस वाला क्वेश्चन आए सबसे पहले आप निकालना टाइम कि पुलिस ने चोर को कितनी देर में पकड़ा। तो टाइम कैसे निकलेगा, दोनों के बीच का distance, distance between police and thief, और नीचे रिलेटिव स्पीड। रिलेटिव स्पीड क्या होगी चोर पुलिस वाले क्वेश्चन में, दोनों की स्पीड का डिफरेंस, गैप। ठीक है, तो सबसे पहले टाइम निकाल लिया, उसके बाद ये पूछा पुलिस वाला कितनी दूर भागा, तो पुलिस वाला इतनी देर भागा और पुलिस वाले की स्पीड 8 है, क्योंकि ये किलोमीटर पर आवर में थी तो इसको हमने मीटर पर सेकंड में चेंज कर लिया। किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कैसे चेंज करते हैं, फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करके, तो ये अपना आंसर आ जाएगा। इसको ये 6.4 किलोमीटर भी कह सकता है और 6400 मीटर आंसर आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं। In a college there are two courses, MCom 450 students passed out of 500 and in MA 1500 students passed out of 2000. What is the total percentage? देखिए कितना आसान क्वेश्चन पूछा, आपको परसेंटेज निकालनी है। टोटल कितने बच्चे पास हुए, 450 और 1500, तो टोटल 1950 बच्चे पास हुए हैं और कुल बच्चे कितने हैं, 2000 और 500, 2500। बस इसका परसेंटेज आपको फाइंड करना है, यही क्वेश्चन है। ठीक है, दो अलग-अलग कोर्सेज में जो बच्चे पास हुए और जितने में से पास हुए वो आपको दिया है। एक कोर्स में 450 बच्चे 500 में से पास हुए और दूसरे कोर्स में 1500 बच्चे 2000 में से पास हुए, तो टोटल कितने परसेंट बच्चे पास हुए ये निकालना है। तो टोटल बच्चे जो पास हैं वो 1950 और टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं वहां पर 2500। परसेंटेज आप निकाल दें, इसको करेंगे तो 25 से कितने पे जाएगा ये, सबसे पहले 7 पे, और एक सौ पिछहत्तर फिर बचेगा एट, सेवेंटी एट परसेंट, पूरा पूरा आंसर आ गया सेवेंटी एट। ठीक है, तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, कोई भी दिक्कत इसमें आपको नहीं होनी चाहिए। हम आगे चलते हैं। A sum of money amounts to चौदह हजार एक सौ बारह at the rate of twenty percent per annum, find the sum of money. देखिए इंटरेस्ट का क्वेश्चन है, प्रिंसिपल आपको निकालना है, रेट गिवन है बीस परसेंट जिसको हम लोग लिख सकते हैं वन अपॉन फाइव, टाइम है तीन साल, अमाउंट आपको गिवन है। तो अमाउंट का फॉर्मूला क्या होता है, principal into one plus rate और इसकी पावर एन। एन का मतलब है टाइम और रेट यहां पर हम लोग किस में लेंगे, फ्रैक्शन में। तो अमाउंट हमें गिवन है चौदह हजार एक सौ बारह, प्रिंसिपल निकालना है और रेट है वन अपॉन फाइव। जब हम रेट को फ्रैक्शन में बदल देते हैं तो नीचे सौ लिखने की जरूरत आपको नहीं है, वन अपॉन फाइव और इसकी पावर थ्री। तो यहां से चौदह हजार एक सौ बारह इक्वल्स टू प्रिंसिपल इंटू ये हो जाएगा सिक्स अपॉन फाइव तीन बार, यानी कि दो सौ सोलह बटा एक सौ पच्चीस। अब चौदह हजार एक सौ बारह गुणा एक सौ पच्चीस अपॉन दो सौ सोलह, इसे आपको सॉल्व करना है, यही आपका प्रिंसिपल आएगा। अब इसको सॉल्व करने के लिए मैं आपकी थोड़ी सी हेल्प क्या कर सकता हूं बच्चों, एक सौ पच्चीस को जैसे कभी कहीं आपको क्या दिखे ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव को आप क्या लिख सकते हैं हंड्रेड अपॉन फोर, और एक सौ पच्चीस को आप क्या लिख सकते हैं वन थाउजेंड अपॉन एट, ये लिख सकते हैं। तो एक सौ पच्चीस को आसान करने के लिए हम क्या लिख लेते हैं, चौदह हजार एक सौ बारह इंटू एक सौ पच्चीस की जगह पर मैं क्या लिख रहा हूं, एक हजार अपॉन एट इंटू दो सौ सोलह। अब आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये थोड़ा आसान हो जाएगा क्योंकि आठ से ये सीधा सीधा कैंसिल हो रहा है। देखिए वन छः सिक्सटी वन, आठ सत्ते छप्पन, फिर छः पे जाएगा और nine, one seven six nine, और दो सौ सोलह को वन सेवन सिक्स नाइन से करोगे तो पहले तो ये गया एट पे, पॉइंट आ गया और फिर गया वन पे, तो एट पॉइंट वन किस में आ रहा है? अब देखिए ये एट जीरो है, ये नाइन वन है, ये सेवन वन, ये एट वन है, तो ये अपना आंसर होगा। एट पॉइंट वन को जब हजार से गुणा करोगे तो यही आ जाएगा। तो आपको पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं थी। देखिए ये क्वेश्चन बहुत आसान है, कंपाउंड इंटरेस्ट चक्रवृद्धि ब्याज का क्वेश्चन है। आपको अमाउंट गिवन है, रेट गिवन है, टाइम गिवन है, प्रिंसिपल निकालना है। अमाउंट का फॉर्मूला सभी को पता होता है, लेकिन बात है कैलकुलेशन की। बच्चा यहां तो पहुंच जाएगा, पर यहां पहुंच के अगर वो डायरेक्ट इनको गुणा करे दोनों को और दो सौ सोलह से डिवाइड करे तो टाइम वेस्ट होगा। तो आप एक सौ पच्चीस को क्या लिख सकते हैं, एक हजार बटा आठ, और पच्चीस को क्या लिख सकते हैं, सौ बटा चार, और पांच को क्या लिख सकते हैं, दस बटा दो। तो 125 को मैंने लिख लिया एक हजार बटा आठ, आठ से ये आराम से कैंसिल हो गया, और फिर 216 से भी ये 8.1 पे कैंसिल हो रहा है, तो 81 जहां भी आपको दिखाई दे वो आपका आंसर होगा। इतना ही टाइम बचाया जा सकता है। थोड़ी बहुत कैलकुलेशन तो देखिए किसी किसी क्वेश्चन में आएगी, उसको आप लोग ध्यान रखें। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। फिर से चोर पुलिस वाला एक क्वेश्चन आ गया। A thief started running at a speed of 15, after running for 12 second in the same direction, एक पुलिस वाला उसको पकड़ लेता है जिसकी स्पीड है 20। How many metre will the policeman run to catch the thief? फिर से वही निकालना है, पुलिस वाला कितने किलोमीटर दौड़ा। तो पहले ये निकालेंगे पुलिस वाला कितनी देर दौड़ा, टाइम निकालेंगे सबसे पहले। अब चोर जो है वो 12 सेकंड भाग चुका है और 15 उसकी स्पीड है, तो यानी कि 15 इंटू बारह, फिफ्टीन इंटू ट्वेल्व, चोर कितना आगे जा चुका है, 180 मीटर। यही वो डिस्टेंस है जो चोर और पुलिस के बीच का डिस्टेंस है। चोर ऑलरेडी 180 मीटर चोर भाग चुका है क्योंकि इसकी स्पीड है 15 और वो 12 सेकंड भाग चुका है, तो 180 मीटर दूर जा चुका है। रिलेटिव स्पीड आ जाएगी 15 और 20 का डिफरेंस 5, तो यानी कि टाइम कितना आ गया 36, 36 सेकंड बाद पुलिस वाले ने चोर को पकड़ लिया। अब हमें निकालना है डिस्टेंस कि पुलिस वाले ने कितना डिस्टेंस कवर किया। तो 36 सेकंड भागा पुलिस वाला और पुलिस वाले की स्पीड है 20, 36 का डबल हो जाएगा 72, यानी कि 720 मीटर हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन। तो ये कंसेप्ट हम लोग पहले कर चुके हैं, तो मैं आगे चलता हूं। मैंने वही किया जैसा पहले किया था, पहले टाइम निकाला उसके बाद distance. Next, radius of a sphere is increased by 5%। कोई गोला है, इसकी रेडियस को 5% बढ़ा दिया गया तो इसका सरफेस एरिया कितना बढ़ जाएगा? तो बच्चों एरिया हमेशा कितना बढ़ता है, x plus x plus x गुणा एक्स बटा सौ, ठीक है। एरिया हमेशा इतना ही बढ़ेगा। जब भी किसी चीज को बढ़ाया जाए और एरिया पूछ लिया जाए तो ये लगा देना, यहां पर x 5 है तो 5 plus five plus five into five upon one hundred, ये आ जाएगा 10 और ये पॉइंट टू फाइव, तो टेन पॉइंट टू फाइव हमारा आंसर। ये बेसिक सा क्वेश्चन था सक्सेसिव इंक्रीज वाला। जब किसी चीज को दो बार बढ़ाया जाए तो रेडियस को 5% बढ़ाया, एरिया क्या होता है फोर पाई आर स्क्वायर, यानी कि रेडियस का स्क्वायर मतलब रेडियस दो बार बढ़ेगी। जब भी कोई चीज दो बार बढ़ती है तो वो टोटल इतनी इंक्रीज हो जाती है, तो एरिया आ जाएगा 10.25%।
Next, the price of a mobile first decreases 5% and 2% and then increase 10% and 20%, what is the final change? देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा कैलकुलेटिव है लेकिन मेथड मुश्किल नहीं है। किसी चीज को पहले दो बार कम किया गया, 5% कम किया और 2%, और फिर उसे दो बार बढ़ाया 10% और 20%। जब इंक्रीज डिक्रीज 3-4 बार आ जाए तो आप 100 वाले मेथड का यूज करें। कैसे मैं बताता हूं। देखिए मान लीजिए कि शुरू में वो चीज कितनी थी, 100। अब सबसे पहले उसको 5% कम किया गया, यानी कि वो हो गई 95% या 95 अपॉन 100। फिर उसको 2% कम किया गया तो ये हो गई 98 अपॉन 100। उसके बाद 10% बढ़ाया गया 110 बटा 100, और फिर उसको 20% बढ़ाया गया 120 बटा 100। अब आपको इसको सॉल्व करना है, ठीक है। 100 से 100 कैंसिल, ये दो जीरो से ये एक 100 कैंसिल। उसके बाद अ, क्योंकि ये मिक्स फ्रैक्शन में है तो आपको इसको अब आगे सॉल्व करना है। ये हो जाएगा, अ, 5 से कैंसिल कर दीजिए 20, ये 19, फिर 2 से कैंसिल करेंगे 10 और 49, और कुछ कैंसिल होगा, ये हो जाएगा कैंसिल 2 से 5 और 6, फिर 2 से 3 और ये हो गया 50। तो नीचे तो आ गया बच्चों 250, ऊपर इसको आपको गुणा करना है 3, 11, 49 और 19, इनको मल्टीप्लाई करना है। तो सबसे पहले 49, अ, 19 का 3 गुणा कितना हो जाएगा सत्तावन, 57। 57 को 49 से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, nine into seven sixty three, six carry, नौ इंटू पाँच पैंतालीस और अट्ठाईस कितना हो गया पैंसठ और आठ, सेवेंटी थ्री और सिक्स सेवेंटी नाइन, फिर सेवन कैरी आएगा बीस और सात सत्ताईस, टू सेवन नाइन थ्री, साथ में इसको 11 से गुणा करेंगे। 11 का रूल क्या होता है, पहले लिखेंगे 3, फिर 3 और 9 12, उसके बाद 9 और 7 16 और एक कैरी था तो 17, फिर एक कैरी 7 2 9 और 1 10 की 0, फिर एक कैरी 2 और 1 3, ये आ गया। अब ये एक पे जा रहा है, 2 पे देखो इसमें 2 है, इसमें 2 है, इसमें 2 है और ये 250 है, ये 307 है, एक पे जाएगा तो मतलब यही हमारा आंसर होगा। आपको पूरा सॉल्व नहीं करना, यहीं से आंसर आ जाएगा। तो इस क्वेश्चन में किसी चीज को 4 बार कम और ज्यादा किया गया, जब 3-4 बार किया जाए तो आप सीधा लिखें, पहले वो चीज कितनी थी 100, 100 से पहले 95 हुई, फिर 98 हुई, फिर 110 और फिर 120। उसको आपको कैलकुलेट करना है। थोड़ी सी कैलकुलेशन थी, पर अगर आपकी मल्टीप्लिकेशन अच्छी है तो इतना ज्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। और यहां पर आपको पूरा तो सॉल्व करना ही नहीं है, क्योंकि नीचे 250 है, ऊपर 300 है, तो 1 पे जाएगा और 1 वाला एक ही ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आपको पूरा सॉल्व नहीं करना पड़ेगा, केवल यहां तक पहुंचना है। ठीक है बच्चों, तो उम्मीद है आप इस कैलकुलेशन को अपने आप भी कोशिश करेंगे, सिर्फ मेरे भरोसे कैलकुलेशन नहीं करनी, मेरा काम है आपको मेथड सिखाना, कैलकुलेशन का काम आप लोगों का है, तो आप कैलकुलेशन खुद किया कीजिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
एक घर एक लाख रुपए का है, जिसको पहले छह परसेंट के प्रॉफिट पे बेचा गया और फिर उसको तीन परसेंट के लॉस पे बेचा गया। ओवरऑल लॉस और प्रॉफिट बताना है। अब देखिए यहाँ पर भी एक लाख रुपए आपको पहले से गिवन है, छह परसेंट के प्रॉफिट पे बेचा यानी कि 106 पे बेचा होगा, और तीन परसेंट के लॉस पे बेचा 97 पे बेचा होगा। तो यहाँ से ये जीरो तो कैंसिल हो गई, चार, इसको आप गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा आपका 106 और 97 की मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ये हो गया बयालीस का दो चार, वैसे भी 106 का सात गुणा क्या हो जाएगा 742, और 106 का नौ गुणा क्या हो जाएगा नौ सौ चौवन। तो ये आ गया दो आठ दो और दस, यानी कि one zero two eight zero, ठीक है। तो टोटल जो है वो one zero two eight two zero, sorry ये आ जाएगा। तो अट्ठाईस सौ बीस रुपए का फायदा हो रहा है किस पे, एक लाख पे, सौ पे निकालना है। अच्छा, आपको सिर्फ इतना ही पूछा है कि कितना गेन हुआ, परसेंटेज में नहीं पूछा, पैसों में ही पूछा है। तो बच्चों नॉर्मल क्वेश्चन था, एक लाख रुपए की चीज को पहले छह परसेंट के प्रॉफिट पे बेचा गया और फिर तीन परसेंट के लॉस पे बेचा गया। इस ट्रांजैक्शन में टोटल कितना प्रॉफिट या लॉस हुआ? तो एक लाख रुपए की चीज है, पहले 106 पे बेचा जाता है, फिर 97 पे, तो एक लाख दो हजार आठ सौ बीस आ गया। तो दो हजार आठ सौ बीस का क्या हो रहा है फायदा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर से एक प्रॉफिट लॉस का सवाल है। सोनी ने कोई चीज राजू को बेची 10 परसेंट के प्रॉफिट पर, राजू ने आलोक को बेची 5 परसेंट के लॉस पर, और आलोक ने सोहन को बेची है 20 परसेंट के प्रॉफिट पर। यदि सोहन ने इतने पैसे दिए तो बताओ कि सोनी ने कितने पैसे दिए थे। तो इस बार सोनी के पैसे निकालने, शुरू वाला एस मान लेते हैं। अब इसने बेची किसको, राजू को टेन परसेंट के प्रॉफिट पर, यानी कि एक सौ दस बटा सौ। इसको हम ग्यारह बटा दस भी लिख सकते हैं, सीधा हम वही लिख लेते हैं। टेन परसेंट का मतलब होता है वन बाय टेन, तो यानी कि दस पे एक का प्रॉफिट। फिर पांच परसेंट का लॉस हुआ, पांच परसेंट की वैल्यू होती है वन बाय ट्वेंटी, तो बीस पे एक का लॉस यानी कि उन्नीस बटा बीस का बेचा गया है। और फिर बीस परसेंट का प्रॉफिट, बीस परसेंट होता है वन बाय फाइव, यानी पांच पर एक का प्रॉफिट, तो कितने में बेचा, सिक्स अपॉन फाइव। और फाइनली कितने पैसे दिए गए हैं, छह हजार दो सौ सत्तर। इसे आपको सॉल्व करना है। एस की वैल्यू क्या आ जाएगी, छह हजार दो सौ सत्तर इंटू दस गुणा बीस गुणा पांच अपॉन ग्यारह इंटू उन्नीस इंटू छः। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले ग्यारह से कैंसिल हो रहा है, देखिए ये पाँच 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 सौ पचास आ गया। उसके बाद ये उन्नीस से कैंसिल हो रहा है, पहले दो से कैंसिल कर लीजिए इसको, ये तीन आ जाएगा, ये पाँच, और फिर उन्नीस से कैंसिल हो जाएगा डायरेक्टली, उन्नीस दूनी अड़तीस, सौ पाँच सौ, और ये टोटल आ जाएगा आपको सिक्स टू सेवन ज़ीरो। ठीक है, उन्नीस से कैंसिल करते हैं पाँच सौ पचास को, ये पाँच सौ पचास ही आया ना, ग्यारह इंटू पाँच, सॉरी पाँच सौ सत्तर आया ये, वही मैं देख रहा था, पाँच सौ सत्तर तो उन्नीस से ये तीस पे कैंसिल हो जाएगा बच्चों, तो तीस तो ये हो गया, और बीस इंटू पाँच सौ, पाँच सौ इंटू तीन, तो आपका आंसर आ गया पैंतालीस सौ। ठीक है, तो ये भी उसी कंसेप्ट पर बेस्ड है, एक चीज को पहले बेचा गया प्रॉफिट पे, फिर लॉस पे, फिर प्रॉफिट पे, और फाइनली इतने पैसे दिए, तो शुरू में कितने पैसे दिए थे ये आपको निकालना है और कैलकुलेशन का ध्यान रखना है। छोटी मोटी मिस्टेक फंसा देती है। अब यहाँ पे हमने सेवन की बजाय फाइव लिख दिया था तो गलती हो गई, तो याद रखें कैलकुलेशन में मिस्टेक नहीं करनी है। और चलते हैं आज के आखिरी सवाल पर। तीन सीटी का प्राइस तैंतीस सौ रुपये है, तो दस सीटी का प्राइस कितना होगा? अब ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तीन सीटी का प्राइस कितना है? तैंतीस सौ रुपये, तो एक सीटी का प्राइस कितना होगा बच्चों? ग्यारह सौ रुपये, और दस का निकालना है तो एक जीरो लगा दो, दस सीटी का तो ग्यारह हजार हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो बच्चों ये थी आज की क्लास। कोशिश कर रहा हूं कि धीरे धीरे थोड़ी सी स्पीड भी बढ़ाऊं जिससे हमारी क्लास ज़्यादा लंबी ना हो, लेकिन बच्चों इतनी स्पीड भी नहीं बढ़ानी कि आप लोगों को समझ ना आए। तो कोशिश करूंगा इस तरीके से मैनेज करने की कि क्लास जो है 20 क्वेश्चन वो 35 से 40 मिनट के अंदर ख़त्म भी किए जाएं और आपको अच्छे तरीके से समझाया भी जाए। फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है कि किसी क्लास में मैंने किसी क्वेश्चन को कराने में जल्दी की और आपको समझ नहीं आया, तो आप ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं उस क्वेश्चन को रिपीट करूंगा, उस कंसेप्ट को रिपीट करूंगा। और बच्चों आप लोगों से बस एक ही हमारी गुजारिश है, एक ही रिक्वेस्ट है कि आप लोग पढ़ाई भी करें और साथ-साथ हमें सपोर्ट भी करें। यूट्यूब, टेलीग्राम, ठीक है, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, जो भी सोशल नेटवर्क या सोशल वेबसाइट आप लोग यूज़ करते हैं, हमें वहाँ पर आप लोग सपोर्ट करें, फॉलो करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करें ताकि आपका भी बेनिफिट हो, उनका भी बेनिफिट हो और हम सब लोग साथ में आगे बढ़ें। इसी तरीके से हम लोग पढ़ाई करते रहें, मेहनत करते रहें। तो बच्चों इसी के साथ आज की क्लास को यहीं ख़त्म करते हैं। एक और बहुत बढ़िया क्लास के साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय श्री राम, नमस्कार।